इस समय हम सवाई माधोपुर में हैं और यहाँ पर जो आप भीड़ देख रहे हैं, ये भीड़ ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कुछ कोई पॉलिटिकल रैली हो रही है, बल्कि यहाँ पर एक टेस्टिंग के लिए यहाँ तैयारी चल रही है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सामने जो इंजन सजा हुआ नज़र आ रहा है, इसी इंजन की हम कह सकते हैं ट्रायल किया जाएगा। 36 किलोमीटर लंबे ट्रैक पर यह ट्रायल किया जाएगा। खुद रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव इसमें मौजूद रहेंगे। यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो टावर दिख रहा है, अगर हम टावर की बात करें तो यह रेडियो टावर है, यानी इससे सिग्नल प्राप्त होते हैं। जगह-जगह ट्रैक पर आर एफ I D लगाई जाती है। आर एफ I D की अगर हम बात करें, आपको हम दिखाते हैं किस तरीके के आर एफ I D जगह-जगह लगाई गई है, तो उसको भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर आर एफ I D है, यानी जब ट्रेन चलती है तो कहीं ना कहीं एक-एक चीज़ को रीड करती हुई चलती है। यहाँ पर देखिए, थोड़ी थोड़ी दूर पर आर एफ I D लगाई गई है और इन आर एफ I D को पढ़ने के लिए कहीं ना कहीं इंजन के अंदर R F I D reader लगाया जाता है, तो वो भी रहता है। साथ ही साथ यहाँ पर जब हम ट्रैक की बात करें तो यहाँ से लेकर सुमेरपुर तक ये ट्रायल किया जाएगा, यानी 36 किलोमीटर लंबे ट्रैक पर इसका ट्रायल किया जाएगा। और अब तक की अगर हम बात करें तो इधर 108 किलोमीटर के लिए यह पूरा का पूरा यानी सेक्शन तैयार किया गया है। यहाँ पर पीछे आप देख सकते हैं रेडियो टावर है, यानी किसी भी सिस्टम में कम्युनिकेशन ज़रूरी होता है और उसी की वजह से यहाँ पर जगह-जगह पर थोड़ी-थोड़ी दूर पर इस तरीके के टावर लगाए जाएंगे। और इन टावरों के पीछे जो हम कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट है या जो पैसा लगेगा वो कहीं ना कहीं छोटा-मोटा अमाउंट नहीं होगा, क्योंकि पूरे के पूरे Indian Railway की जब हम बात करेंगे तो लाखों करोड़ रुपए का यह सिस्टम रहेगा। तो यहाँ कवच की बार-बार बात कही जाती है। जब कवच की हम बात करते हैं तो ये कहा जाता है कि आमने सामने की टक्कर नहीं होगी, यानी एक ही लाइन पर दो-दो ट्रेनें जब आ, आ जाएं तो कहीं ना कहीं उनको रोकने का काम, यानी ऑटोमेटेड सिस्टम रहेगा। जब भी इस तरीके की घटना होगी तो कहीं ना कहीं ब्रेक ऑटोमेटिक तरीके से लग जाएंगे। हालांकि जब वो ज़माना बीत गया जब आमने सामने की टक्करें होती थीं, दुर्घटनाएं होती थीं, लेकिन अब हम कह सकते हैं अब कवच को बड़े स्तर पर लॉन्च करने की तैयारी है और इसको बड़ी तेज़ी से इस काम को आगे बढ़ाया जाएगा, निश्चित तौर पर कहा जा सकता है। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, सवाई माधोपुर स्टेशन।